नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। हर व्यक्ति चाहता है उसका भाग्य उसका साथ हमेशा दे, लेकिन आज हम आपको आपकी राशि के अनुसार बताएंगे। जैसे कि हमने टाइटल रखा है 2024 से 2042 तक। कहने का तात्पर्य, आप अभी कितने उम्र के हैं उस अनुसार ही आप अपनी उम्र के अनुसार देखिएगा कि आपका भाग्योदय कब होता है और सबसे भाग्यशाली समय कौन सा रहेगा। तो इस पीरियड में आप इसको चेक कर सकते हैं। देखिए, हर कोई ज्योतिष के माध्यम से या अन्य माध्यम से जानना चाहता है कि वो सफलता कब प्राप्त करेगा, किस समय उनका भाग्य का साथ मिलेगा। तो ऐसे में आर्थिक संकट कब दूर होगा, कब एक लग्जरी लाइफ जी पाएंगे, कम से कम इतना तो हो कि किसी चीज़ की कमी ना हो, जब जो चाहिए वो प्राप्त हो जाए। तो ज्योतिष क्या कहता है, अगर हम ज्योतिष शास्त्र में भृगु संहिता की बात करें तो व्यक्ति अपने जीवन के भाग्योदय का समय को जान सकता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष वाले हैं ना, उनका भाग्योदय उम्र के सोलहवें वर्ष में होता है। याद रखिए, उम्र के सोलहवें वर्ष में। अब आप सोचिएगा सोलह साल में तो बच्चा बहुत छोटा होता है, लेकिन ऐसा भृगु संहिता कहता है अगर बाई चांस किसी कारणवश उम्र के सोलहवें वर्ष में भाग्य नहीं भाग्योदय हुआ, तब उम्र के बाईसवें वर्ष में, अट्ठाईसवें वर्ष में या फिर बत्तीसवें वर्ष में, छत्तीसवें वर्ष में भाग्योदय होने की प्रबल संभावना होती है। एक बार फिर से सुन ले, सोलह, बाईस, अट्ठाईस, बत्तीस और छत्तीस, ये पांच ऐसे पीरियड है जब आपका भाग्योदय खूब होता है। इस समय भाग्य चरम पे होता है। जितना मेहनत करेंगे इस उम्र में उतना ज़्यादा सफलता मिलेगी। वृषभ राशि, देखिए वृषभ वालों आपका भाग्योदय 25 उम्र के 25वें साल में होता है, 25 वर्ष की आयु में होता है। अब मान लेते हैं कि आपका पच्चीस वर्ष की आयु तो निकल गया पर भाग्योदय हुआ नहीं है, तब कब होगा? तब आप चिंता ना करें, क्योंकि उम्र के अट्ठाईसवें, छत्तीसवें और बयालीसवें वर्ष भी आपके लिए बहुत सौभाग्यशाली होता है। यानी कि आपके लिए चार ऐसे समय हैं जब आपका भाग्योदय भाग्य चरम पे होता है। इस पीरियड में आप अगर थोड़ा भी मेहनत कर लें तो किस्मत का साथ मिल जाता है, आप आगे बढ़ जाते हैं। यानी 25, 28, 36 और 42। मिथुन राशि, देखिए मिथुन वालों आपका भाग्योदय उम्र के 22वें वर्ष में हो जाता है। याद रखिए 22वें वर्ष में। अब 22 से ज़्यादा उम्र हो गया, भाग्य साथ नहीं दिया है, तब तब उम्र के बत्तीसवें, तैंतीसवें और छत्तीसवें वर्ष में आपका भाग्योदय होता है। लेकिन इसमें भी नहीं हुआ तो तब बयालीसवें वर्ष में आपका भाग्योदय जरूर होगा। यानी अब ये नहीं कि बैठे रहिए कि भाग्योदय हो जाएगा, नहीं, आपको इस इस उम्र में अगर आप बत्तीस साल के हैं, मान लेते हैं तैंतीस साल के हैं, अब चौंतीस साल के हैं, थोड़ा भले ही भाग्य कम दे साथ, लेकिन जब छत्तीस साल होगा आपका, थर्टी सिक्स ईयर वाला समय, फोर्टी टू ईयर वाला समय, इस समय आप जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता ज़्यादा मिलेगी, भाग्योदय होने की संभावना बन जाती है। याद रखिए बाईस, बत्तीस, तैंतीस, छत्तीस और बयालीस। कर्क राशि, देखिए, आपका भाग्योदय 16 वर्ष की उम्र में ही हो जाता है। अब मान लेते हैं 16 साल में आपका भाग्य नहीं साथ दिया है, तब तब उम्र के 22, 25 यानी बाईसवां साल, पच्चीसवां साल भी भाग्यशाली माना जाता है। इसके बाद 28 और 32 वर्ष की आयु भी आपके लिए भाग्यशाली माना जाता है। यानी कि आपका भाग्योदय बहुत जल्दी कम उम्र में हो जाता है। 16, 22, 25, 28 और 32 इस उम्र के बीच अगर आप कोई भी कार्य करते हैं तो सफलता प्राप्ति की संभावना बढ़ जाती है, आपको सफलता जल्दी जल्दी मिलने लगती है। तो आप इस पीरियड में खूब मेहनत कीजिए, क्योंकि पहले से भी कर रहे हैं तो और अच्छी बात, इसमें ज़्यादा बेनिफिट होगा। सिंह राशि, देखिए आपका सोलहवें वर्ष से ही आपका भाग्योदय सोलहवां वर्ष में होता है और इसके बाद इसके बाद से ही आपकी किस्मत आपके साथ देने लगते हैं। इसके बाद उम्र के 22, 24, 26 और 28 साल की उम्र में भाग्योदय होता है। यानी आपके भी पांच ऐसे समय हैं जब भाग्य जमकर साथ देगा। 16, बाईसवां साल, चौबीसवां, छब्बीस और 28, ये ऐसे समय है जिसमें आपका बेनिफिट, आप व्यापारी हैं, भाग्य खूब साथ देगा। इसमें आप देखिएगा जॉब करते हैं, हो सकता है इस पीरियड में प्रमोशन हो जाए, आपकी जॉब लग जाए, तो इस तरह से भाग्योदय होता है। कन्या राशि, देखिए कन्या वालों का भाग्योदय 16 वर्ष की उम्र में ही हो जाता है। अगर किसी कारणवश आपका भी भाग्योदय 16 वर्ष की उम्र में नहीं हुआ तब तब उम्र के 22, 25, 32, 33, 35 और 36वें वर्ष में आपका भाग्योदय होता है। यानी इस इस उम्र में जाकर आप तरक्की ज़्यादा करते हैं। याद रखिए 16, 22, 25, 32, 33, 35 और 36वें साल में। तो इस समय में आपको जम के मेहनत करना है। मेहनत पहले से ही करके रखिए, लेकिन इस पीरियड में इसका बेनिफिट आपको दिखेगा। तुला राशि, इनका भाग्योदय थोड़ा सा विलंब से होता है। विलंब से मतलब 24 साल की उम्र में इनका भाग्योदय होता है। अब मान लेते हैं किसी कारणवश चौबीसवां साल में भाग्योदय नहीं हुआ, तब तब उम्र के 25वें साल में भाग्योदय जरूर होगा। इसके बाद 32, 33 या फिर 35वां साल आपके लिए अति शुभ होता है भाग्योदय के लिए। यानी उम्र के 24, 25, 32, 33 और 35 जो उम्र है आपका, इस उम्र में भाग्य का साथ मिलता है, आपका भाग्योदय होता है, लक्ष्मी मेहरबान रहती है। आप जिस भी चीज़ में हाथ डालेंगे ना, वहीं पर सफलता मिलेगी। तो इस पीरियड में भाग्य का साथ पाने के लिए आपको थोड़ा प्रयास तेज कर देना चाहिए। वृश्चिक राशि, इनका भाग्योदय भी थोड़ी सी देर होती है, लेकिन ज़्यादा देर नहीं, बाईसवें साल में इनका भाग्य का साथ इनको मिलने लगता है। हालांकि ज़्यादातर मामलों में देखा गया है वृश्चिक वालों को 24 साल की उम्र में भाग्य का साथ खूब मिलता है और खूब सफल होते हैं।
इसके बाद उम्र के अट्ठाईसवें या फिर बत्तीसवें साल में भाग्योदय होने की संभावना बढ़ी हुई है। याद रखिए, चार ऐसा पीरियड है लाइफ में जो आपका भाग्य का साथ खूब भर भर के दिलवाएगा, यानी 22, 24, 28 और 32, इस चार समय में आपको जम के मेहनत करना है, इसका फल आपको जरूर मिलेगा। जो भी करते हैं इस उम्र में प्रयास तेज कर दीजिएगा, यकीन मानिए आप पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे। धनु राशि, धनु वाले उम्र के सोलहवें वर्ष में ही इनका भाग्योदय हो जाता है। इसके बाद फिर अगर मान लेते हैं सोलहवें वर्ष में नहीं हुआ बाई चांस, तब उम्र के बाईसवें वर्ष में या फिर बत्तीस वर्ष में इनका भाग्योदय जरूर होता है, किस्मत का साथ मिलता है। तो बाईस साल, अब भाग्योदय कैसे होता है? जैसे कि आपको जॉब लग गई, मनपसंद व्यवसाय किए, वहाँ पर तरक्की हो गई, आपने जिस भी कार्य में हाथ डाला वहीं पर पैसा निकल गया। कभी-कभी तो लॉटरी वगैरह से भी धन लाभ हो जाता है धनु वालों को। तो उम्र के 22 या 32, 16 साल में अगर नहीं हुआ तो 22 या 32 साल में आपका भाग्योदय होना तय है। तो इस पीरियड में आपको खूब मेहनत करना है, खूब प्रयास करना है ताकि आप तरक्की करें। अब जानते हैं मकर वालों के बारे में। देखिए, मकर वालों का भाग्योदय 25वें साल में होता है, उम्र के 25वें साल में। और इसके बाद जैसे कि 25वें साल में मान लेते हैं आपका गुजर गया, भाग्योदय हुआ नहीं है, तब उम्र के 33, 35 और 36 साल में भाग्योदय होने की प्रबल संभावना बनती है। यानी कि चार ऐसा पीरियड है जब भाग्य का साथ ज़्यादा मिलेगा, अन्य समय की अपेक्षा ज़्यादा भाग्य साथ देगा। याद रखिए 25, 33, 35 और 36। तो इस उम्र में आपको प्रयास तेज कर देना है, याद रखिए। वैसे तो आपके राशि के स्वामी शनिदेव हैं, ओम शं शनिश्चराय नमः लाइफ टाइम जपते रहिए, यकीन मानिए जब लग्न के जो स्वामी मजबूत हो जाते हैं ना, सब कुछ आसान हो जाता है। कुंभ राशि की बात करते हैं तो कुंभ वालों, इनका जो भाग्य है ना, थोड़ा देरी से खुलता है। इनका भाग्योदय उम्र के 25वें साल में होता है। इसके बाद अगर 25वां साल गुजर गया, नहीं हुआ भाग्योदय, तब उम्र के 28, 36 या फिर 42 साल के उम्र में भाग्योदय की संभावना होती है। याद रखिए 25, 28, 36 और 42 वर्ष के आयु में भाग्योदय होने की संभावना होती है। तो इस पीरियड में आपको खूब मेहनत करना चाहिए ताकि आपको भाग्य का साथ जो मिल रहा है उसका पूरा फायदा उठाया जा सके। तो आप बड़े भाग्यशाली होते हैं इस पीरियड में। मीन राशि, आपका भी भाग्योदय कम उम्र में ही हो जाता है, यानी उम्र के सोलहवें वर्ष में। अगर सोलहवें वर्ष में नहीं हो पाया है तब आपको उम्र के बाईसवें वर्ष में किस्मत का साथ मिलेगा और फिर 28 या 33 वर्ष की आयु आपके लिए भाग्यशाली साबित होता है। याद रखिए उम्र 16, 22, 28 या 33वें साल में भाग्य का साथ ज़्यादा मिलता है आपको।
तो हम आपसे विदा लेते हैं। वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। वैसे मीन वालों, आपको ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः का मंत्र का खूब जप करना चाहिए, क्योंकि आपके राशि के स्वामी गुरु हैं और उनको बल देते रहिए। धन्यवाद।